परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन ये फैले हुए उनके पर बोलते हैं अक्सर ओलोग खामोस रहते हैं जमाने में जिनके भुनर बोलते हैं सम्मा परवाने को जलाना सिखाती है मुसाफिर को ठोकरों से होती है तो है तकलीपे लेकिन ठोकरे ही एक मुसाफिर को चलना सिखाती है तो हेलो फ्रेंट्स आपका अपना परिवार मस्त क्लासेज में तह दिन से स्वागत हैं आज के इस वीडियो में मैं आप सब को एक ऐसे महत के प्रस्थिन से रुबरू कराऊंगा जो बार बार आपके एक्जाम में आते हैं अता आपके पास थोड़ा सा टाइम है तो इस वीडियो को देखने में लगा दे आपके ये क्वेशन 3 मार्स और कभी कभी 5 मार्स में भी आ जाता है तो आपका वो पूरा हो जाएगा वो नंबर मिल जाएगा न तो आप सब वीडियो को देखे कि ऐसे क्वेशन को कैसे बनाते है तो देखी questions लिखा है यह आपका star question है कि 1 बटा में x plus 4 minus 1 बटा में x minus 7 बराबर 11 बटा 30 का मूल ग्याद करें यानि सुन्ने को को निकालना है तो अईसन questions को कैसे बनाते हैं आईए हम आपको solution के माध्यम से बनाते हैं बताते हैं आप सब थोड़ा वीडियोज को अंतक देखेंगे देखिए कई से solution करना है यह दोनों बटा में हैं तो इसका LCM ले ले लेजिए तो LCM लेजिएगा तो हो जाएगा x plus 4 आई हो जाएगा x minus साथ है आप परिक्षा में कैसे लिखेंगे इस वीडियो के माध्यम से जानेगे जब आप x plus 4 में x plus 4 से भाग करेंगे तो यह cancel out हो जाएगा बचेगा x minus 7 तो यहां हम लिख लेंगे x minus 7 जब भी minus आए तो उसके बाद post ले लेना है x minus 7 से भाग करेंगे तो x minus 7 कर जाएगा बचेगा x plus 4 तो यहां लिख लेंगे x plus 4 अब इधर बच गया 11 बटा clear अब आगे बढ़ते हैं देखते जाएगे मैं कैसे solution करता हूँ लिखने का तरीका भी तो x minus 7 यह बलाओगे minus x plus minus minus 4 अब निच्चे देखिए इसको क्या करेंगे यह दोनों formula को गुना करेंगे x में जब x ले गुना हुआ तो x से square x में 7 से हुआ तो minus 7 x 4 में जब x ले हुआ तो plus 4 x यहाँ plus है यहाँ minus है तो minus 28 equal to 11 by 30 clear अब यहाँ भी plus x यहाँ minus x इसको cancel out कर लीजी अगला line में यह देखिए एक साथ होना चाहिए कोपी चिक करने वारा इससे आखरसित होता है minus 7 और minus 4 मिलके minus 11 अब यहाँ x से square minus 7 plus 4 x दोने एक ही है लेकिन एक minus में एक plus में तो घटा लेंगे तो यहाँ बचेगा minus 3 x minus 28 equal to 11 by 30 clear अब यहाँ 11 से मैंने इस 11 को cancel out कर लिया एक बार में इसके बाद हम तिर्शा तिर्शी गुना करेंगे x square minus 3 x minus 28 का जब 1 से गुना होगा तो यही आएगा x square minus 3 x minus 28 equal to अब 30 में यहाँ भी 1 बार में कटाए हैं अब minus है तो minus 30 अगला लाइन में देखिए x square minus 3 x minus 28 और minus 30 इधर आएगा तो plus 30 equal to 0 ठीक है इसके बाद इधर देखिए मैं सुलूसर अच्छे से करके बता रहा हूँ कैसे है ना अब देखिए अगली लाइन में आपका होगा x square minus 3 x 30 है प्लस में 28 है माइनस में तो 30 में से 28 गटेगा प्लस 2 equal to 0 अब यह हमाई quadratic equation बन के त्यार होगा quadratic equation के बाद इसे हम solution कैसे करेंगे बता रहा हूँ factor टूड़ना है गुड़नखन टूड़ना है किनारे किनारे गुणा करेंगे तो 2x square आ रहा है बीच वाले को 2x में टूड़ना है तो x square यहां लिख लेंगे minus 2x और minus x minus 2x और minus x मिलके minus 3x और जब गुणा करेंगे तो plus 2x square आ जागा ठीक है प्लस 2 equal to 0 है ना इसका कहीं side में गुणा किया जाता है ऐसे 2 और x square में करते तो 2x square आ रहा था वैसा ही बीच वाले को लाना है फिर इसके बाद इस दोनों में common लेंगे इसदों में x x common x को common लिया तो यहां x बचा यहां minus 2 अब इसमें minus 1 common है minus 1 को ले लिया तो यह एक और इधर बचा minus 2 equal to 0 अब देखिए x और यह minus 1 को मिला के लिख लेंगे x minus 1 और इसको double है तो एक लिख लेंगे x minus 2 equal to 0 अब यह 0 दोनों के लिए है तो यहां से लिखेंगे x-1 बराबर 0 या x-2 बराबर 0 तो जब minus 1 बराबर के उस साइड जाएगा तो x equal to 1 आएगा तो यह आपका एक answer हो जाएगा या minus 2 जब बराबर के उधर जाएगा तो x बराबर 2 हो जाएगा यानी सुनेक तो होंगे एक 1 होगा और एक 2 होगा यह आपका answer होगा इस तरह से आप बना देंगे तो आपको full marks मिल जाएगा तो मैंने जो यह आपका questions solution करके बताया उमिद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा अगर अच्छा लगा होगा तो ही आप वीडियो को लाइक करेंगे नहीं तो आपकी मर्जी ठीक है इसी तरह के अगर questions आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर ले नए हो तो और जो सब्सक्राइब किये उनके लिए नहीं है और आप ऐसे वीडियोज आपारे फ्लेलिस्ट में पास सकते हैं थाइंक्स वीडियो वाचिंग करने के लिए आप सबका सुक्रिया इसी तरह के मेज़ार वीडियो के साथ फिर मैं मिलूँगा तब तक के लिए आप सबका धन्यवाद